नमस्कार, मैं अंसारी सर, ANSARI INSTITUTE की तरफ से पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज का वीडियो खास तौर से NIOS के छात्रों के लिए है। जो छात्र NIOS में एडमिशन लेते हैं, NIOS में एडमिशन लेते वक्त उनको एक लॉगिन क्रेडेंशियल NIOS की तरफ से उनके ईमेल में आता है, जिनके मार्फत से वे लॉगिन करके अपने dashboard को देख सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि छात्र अपने लॉगिन क्रेडेंशियल को भूल जाते हैं या तो ईमेल डिलीट हो जाता है, जो भी वजह हो, फिर उनको लॉगिन करने में समस्या आती है, फिर वो समझ नहीं पाते हैं कि कैसे लॉगिन करें। मैं आपको बता दूं, अगर आपका लॉगिन क्रेडेंशियल मिस आउट हो गया है या तो आप भूल गए हैं, फिर भी आपके पास लॉगिन करने का उपाय है। आप अपने रेफरेंस नंबर या enrollment number के माध्यम से लॉगिन करके अपने dashboard में जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सिंपल प्रोसेस में आते हैं कि आप अपने लॉगिन क्रेडेंशियल से NIOS के dashboard में कैसे लॉगिन कीजिएगा। मैं आपको सिंपल प्रोसेस दिखा रहा हूं। पीछे आप पैनल में देखिए, पैनल में NIOS का लॉगिन पेज मैं आपको खोलकर दिखा रहा हूं। यह login page student login page है। आप देख लीजिए, सबसे पहले आप student login में जाइएगा, इसको क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही आपके सामने एक ऐसा पेज खुलेगा। इस पेज में आपको अपना ईमेल एड्रेस देना है और आपका पासवर्ड, जो पासवर्ड आपने जनरेट किया है या NIOS के तरफ से लॉगिन क्रेडेंशियल में आपके, आपको मिला था, आप ईमेल एड्रेस देंगे, पासवर्ड देंगे और यहाँ पे जो कैप्चा कोड है इस कैप्चा कोड को भरेंगे। जैसे ही आप इसको भरेंगे आपके सामने आपका dashboard खुलकर आ जाएगा। अब ये तो सिंपलर प्रोसेस है कि अगर आपके पास आपका यूजर नेम, आपका यूजर नेम आपका ईमेल ही है, अगर आपका यूजर नेम अर्थात आपका ईमेल है, आपका पासवर्ड है और ये कैप्चा कोड भरकर आप सिंपली लॉगिन कर सकते हैं और अपने dashboard को देख सकते हैं। अब समस्या तब खड़ी होती है कि मान लीजिए आपने अपना लॉगिन क्रेडेंशियल खो दिया। जब आपने अपना लॉगिन क्रेडेंशियल खो दिया तो आपके पास दूसरा विकल्प खुलकर आता है। देखिए नीचे देखिए, लॉगिन वाया रेफरेंस नंबर और enrollment number. आप रेफरेंस नंबर या enrollment number के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं। आप इसको क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का पेज खुल कर आएगा। मैं आपको बता दूं, जो छात्र NIOS में एडमिशन लेते हैं, एडमिशन लेते वक्त जैसे ही वो पेमेंट करते हैं उनका एक रेफरेंस नंबर जनरेट होता है। उस रेफरेंस नंबर के माध्यम से भी आप लॉगिन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे अपना रेफरेंस नंबर देना है और इधर में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना है, अर्थात जो डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में देना है जो डेट ऑफ बर्थ आपने अपने एडमिशन के वक्त NIOS के वेबसाइट में या NIOS के एडमिशन फॉर्म में डाला था, उसको यहाँ पर मेंशन करना है। और उसके बाद कैप्चा कोड को फिलअप करिएगा। आप इसके मार्फत से अपने dashboard में चले जाइएगा। ये तो रहा उनके लिए जिन लोगों ने अभी नया नया एडमिशन लिया है, उनका रोल नंबर अभी तक जनरेट नहीं हुआ। जिन छात्रों के एडमिशन कंफर्म हो गए हैं और रोल नंबर जनरेट हो गया है, वे क्या करेंगे, वे रेफरेंस नंबर से भी एडमिशन पैनल में घुस सकते हैं, अपने लॉगिन कर सकते हैं और enrollment number से भी। तो कोई दोनों ऑप्शन आपके पास खुला हुआ है, या तो आप अपना रेफरेंस नंबर यहाँ पे डालिए, या तो जो enrollment number आपका जनरेट हुआ है उसको आप डालकर डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में जो डेट ऑफ बर्थ आपने अपने एडमिशन के वक्त NIOS के डिटेल्स में डाला था, और यहाँ पर आपको अपना कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद आप लॉगिन कीजिएगा। जैसे ही लॉगिन कीजिएगा आपके सामने इस तरह का एक dashboard खुलकर आएगा। ध्यान से देखिए, ये dashboard, इसमें आपके पूरे डिटेल्स रहेंगे। उस कुछ खास चीज़ों को मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप अगर अपने फॉर्म को देखना चाहते हैं कि आपने अपने फॉर्म में क्या-क्या डिटेल भरा है, तो रिव्यू फॉर्म बोलकर एक ऑप्शन दे रहा है। यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, एक फॉर्म खुलेगा और आपने क्या-क्या डिटेल भरा है पूरा डिटेल आपके सामने आ जाएगा। नीचे देखिए प्रिंट, प्रिंट के नीचे एक आईडी कार्ड लिखा हुआ। इस आईडी कार्ड को, ये आपका अगर एडमिशन कंफर्म हो जाता है तो आपका आईडी कार्ड जनरेट हो जाता है। यहाँ से आप अपने आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। इसके अलावा और ढेर सारे डिटेल्स दिए हुए हैं। यहाँ पे माई डॉक्यूमेंट बोला, जो जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है उन डॉक्यूमेंट्स को अगर आप देखना चाहते हैं देख सकते हैं। इसके अलावा जब छात्र एडमिशन ले लेते हैं, एडमिशन लेने के बाद कभी-कभी कुछ ऐसी समस्याएं आती हैं कि भाई उनको अपना कुछ डिटेल चेंज कराना है, तो ई सर्विस का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। ई सर्विस को लेकर मैं डिटेल में एक बा-, वीडियो बाद में बनाऊंगा। फिलहाल मैं छोटा सा ऑप्शन आपको दिखाते रहा हूँ। आप अपने ई सर्विस के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई में जाइएगा, अप्लाई में क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद ढेर सारे डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगे, उसके मुताबिक आप इसको फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद छात्रों की परेशानी होती है कि भाई NIOS में आप जानते हैं कि TMA, tutor marked assignment, एक बहुत ही एसेंशियल, अ, पार्ट है।
अब आपको अपने असाइनमेंट के अगर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने तो डाउनलोड टीएमए बोलकर एक ऑप्शन है, यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद जब आपके टीएमए सबमिट करने का वक्त आएगा, NIOS एक खास स्पेसिफिक डेट दे देता है जब आपको अपना टीएमए सबमिट करना पड़ता है और अपना पोर्टल खोल देता है। यहाँ से आप अपना टीएमए अपलोड कर सकते हैं। टीएमए अपलोड करने के बाद टीएमए स्टेटस को देखना चाहते हैं कि अभी तक आपका टीएमए इवैल्यूएट हुआ कि नहीं, आपको मार्क्स मिले कि नहीं, ये तमाम तरह की जानकारी आपको यहाँ से आपके, आपके dashboard से मिल जाएगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। धन्यवाद, नमस्कार।